Hello guys, welcome to my channel. आज हम करने वाले हैं RC का address change और पहले हम ओपन करेंगे परिवहन की वेबसाइट। तो parivahan dot G O V dot in में जाएंगे हम एंड यहाँ पर ऑनलाइन सर्विसेज में व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज में जाएंगे। यहाँ पर अपनी स्टेट सेलेक्ट करेंगे, जिस स्टेट से हैं आप। मैं दिल्ली से हूँ तो दिल्ली सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद ही ये आ, कुछ इन्फॉर्मेशन आ गई, एक पॉपअप सा पेज खुल गया। यहाँ पे आ, मुझे RC का address change करना है तो change of address in RC में जाऊँगा मैं। यहाँ पे लॉगिन करना पड़ेगा मुझे अपने आईडी पासवर्ड डाल के। तो यहाँ पे हम लॉगिन कर लेंगे अपना आईडी और पासवर्ड बना डाल के। और अगर आपका आईडी पासवर्ड नहीं है तो आप रजिस्टर भी कर सकते हैं यहाँ से, और ये नीचे लिंक दे रखा है रजिस्टर नाउ। रजिस्टर का प्रोसेस बिल्कुल ईजी है। फुल नेम डालना है, ईमेल आईडी डालना है, अपना मोबाइल नंबर डालना है और स्टेट सेलेक्ट करना है। कैप्चा डाल के आप जैसे रजिस्टर करेंगे तो आपको ओटीपी आएगा आपके ईमेल आईडी पे और आपके मोबाइल नंबर पे। आप किसी भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट, किसी भी एक जगह से आप ओटीपी लेकर आप ओटीपी डाल के रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो मैंने ऐसे करके आईडी बना लिया था अपना, तो अपना लॉगिन करूँगा यहाँ पे मैं कैप्चा डाल देता हूँ मैं यहाँ पे। सबमिट करने के बाद लॉगिन करते ही दोबारा से यही पेज खुल गया है। Change of address in RC select कर लेंगे यहाँ से। गाड़ी का रजिस्ट्रेशन नंबर पूछेगा, चेसी नंबर पूछेगा, लास्ट फाइव डिजिट वो डाल देंगे यहाँ पे। सबमिट करने के बाद एक ये इंफॉर्मेशन खुलेगी कुछ, जो कि आधार एनेबल सर्विस का टर्म्स एंड कंडीशन खुल जाएंगे कुछ, उसको क्लोज कर देंगे। तो गाइज अब ये जो है आधार बेस्ड ई के वाई सी होने लग गई है अब वेबसाइट पर। तो हम इसको आधार से अपना आधार नंबर डाल के और उसके जो आधार का जो लिंक्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर ओटीपी आएगा, वो डालना पड़ेगा हमको। तो मैं पहले अपना आधार नंबर डाल लेता हूँ। इस चेक बॉक्स को चेक कर देंगे, एग्रीमेंट वाले चेक बॉक्स को, और फिर हम जनरेट ओटीपी करेंगे तो मेरा रजिस्टर्ड जो नंबर है उस पर ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी आ गया है तो मैं ओटीपी डाल देता हूँ। सबमिट करने के बाद ये मेरे व्हीकल की डिटेल्स आ गई हैं। मुझे नेक्स्ट करना है और मुझे address change करना है तो मैं change of address in RC में सेलेक्ट करके यहाँ से और सबमिट कर कर दूंगा। अगर आपका आपकी RC खो गई है और address change करना है, दोनों काम करने हैं, तो आप इश्यू ऑफ duplicate RC भी कर सकते हैं। इस इस प्रोसेस के लिए आपको एक एफआईआर की ज़रूरत पड़ेगी, जो आपको ऑनलाइन पे एफआईआर रजिस्टर करके उसकी कॉपी डाउनलोड करके और फिर वो लगानी पड़ेगी। मुझे भी इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं सिर्फ address change करना चाहता हूँ, तो change of address in RC पे सेलेक्ट करके और सबमिट कर देता हूँ। यहाँ पे मुझे रेड ट्रायंगल्स दिख रहे हैं, मुझे इनको ग्रीन करना होगा, मतलब इनकी मुझे जो इन्फॉर्मेशन मांगी है वो पूरी करनी होगी। सबसे पहले change of address in RC में जाना है हमें। यहाँ पे कब से वो address change होगा हमारा, तो यहाँ पे हम डिटेल डाल देंगे सारी। यहाँ पे कुछ डिटेल अपना डली हुई आ गई है, फ्रॉम आज की डेट आ गई है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट में सेलेक्ट कर लेता हूँ north west Delhi, north west select कर लूँगा मैं और सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देता हूँ।
ड्राफ्ट सेव हो चुका है। इंश्योरेंस की डिटेल है जो कि यहाँ पे ऑलरेडी आ गई है। नेक्स्ट करेंगे।
दोस्तों नेक्स्ट करते ही यहाँ पे ई साइन डॉक्यूमेंट्स के लिए बोलेगा, उस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमें अपने डॉक्यूमेंट्स को ई साइन करना होगा, इसको क्लोज़ कर देंगे यहाँ से। और यहाँ पे ये फॉर्म थर्टी थ्री ऑटोमेटिकली आ चुका है, नॉट एप्लीकेबल लिखा है, इसको हमें कुछ नहीं करना है, इसको जैसा है ये पड़ा रहने देंगे। प्री फिल्ड फॉर्म है जो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट होके यहाँ पे आ गया। ये सारी डिटेल्स हमारी भरी हुई आ चुकी है यहाँ पे, तो इसको हमें अपने पास सेव कर लेना, इसको बंद कर देंगे। और हमें जो न्यू address है उसका प्रूफ यानी कि हमारा आधार कार्ड जो है उसकी कॉपी हमें यहाँ लगानी होगी। फ्रंट बैक दोनों एक में ही हमें होना चाहिए। तो मैंने अपलोड कर दिया है, ओके कर दिया है। इस चेक बॉक्स को चेक कर देंगे यहाँ पे और हम इसको ई साइन कर देंगे। तो ई साइन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे वो आधार नंबर मांगेगा, उस पर जो हमारा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर ओ टी पी आएगा, उससे वो वेरीफाई कर लेगा। मैं आधार नंबर डाल देता हूँ यहाँ पे। गेट ओ टी पी पे क्लिक करा मैंने। अब यहाँ पे वो ओ टी पी आएगा, मैं डाल दूँगा। ये आ चुका है। ये चेक बॉक्स को यहाँ चेक करके और सबमिट कर देंगे। और सबमिट करते ही यहाँ पे ये e documents have been e sign successfully लिखा गया। गो बैक करेंगे तो यहाँ पर भी मैसेज आ गया सक्सेसफुल सक्सेसफुली साइन डॉक्यूमेंट्स। और यहाँ पे ये हमारी इन्फॉर्मेशन आ गई नए address की। अब यहाँ पे हमारे ये सारे चेक बॉक्स ऑलमोस्ट हो चुके हैं, तो हम पेमेंट करना रह गया खाली। तो हम उसकी पेमेंट जो है फाइव हंड्रेड थर्टी रुपीज़ की दिखा रहा है यहाँ पे। चेंज ऑफ address की थ्री हंड्रेड है, पोस्टल फीस है, तो ये पोस्ट बाय पोस्ट करके भेजेंगे वो। तो चेक बॉक्स करके और कंफर्म पेमेंट कर देंगे। यहाँ मैं अपनी पेमेंट कर देता हूँ, मैं यूपीआई से पेमेंट कर देता हूँ यहाँ से। ओके, पे नाउ पे ये मेरी पेमेंट हो गई है। पेमेंट होते ही दोस्तों एक ई रिसिप्ट खुल जाएगी, या आप अपने पास संभाल कर रखिएगा इसको प्रिंट करके पीडीएफ फॉर्मेट में सेव करके रखना है इसको, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन बाद में कभी काम आ सकती है। वैसे इसकी ज़रूरत पड़नी नहीं है, क्योंकि आपकी अगर इन्फॉर्मेशन सारी करेक्ट होगी तो आपके address पे वो बाई पोस्ट RC आ ही जाएगी। <clears throat> ये हमारी डिटेल्स है सारी फॉर्म थर्टी थ्री में जो प्री फिल्ड है। इसका भी हमें कुछ नहीं करना है, बस अपने पास सेव रखना है। तो ये फेसलेस RTO हो गया है आजकल, तो जो भी इस तरह की फॉर्मेलिटीज़ हैं वो सारी फेसलेस हो गई हैं। ये बहुत अच्छी चीज़ है।
आप इसको अपनी एप्लीकेशन को चेक भी कर सकते हैं, स्टेटस क्या आ रहा है उसका। अपना एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे डालना है आपको और ये कैप्चा डाल के आप सबमिट करेंगे तो आपकी डिटेल्स दिखा देगा कि कहाँ तक पहुँची है, क्या प्रोसेस चल रहा है उसका। एक बार देखते हैं, यहाँ पे मैं अपनी डालता हूँ डिटेल्स जो मैं जस्ट एप्लीकेशन जो मैंने फिलअप करी है उसका क्या स्टेटस है। तो यहाँ पे ये दिखा रहा है कि जो हमारी स्टेटस बाय एप्लीकेंट है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। बाकी जो RTO की तरफ से रह गया है वो पेंडिंग है वेरीफाई, तो वो धीरे धीरे करके इन सबको कंप्लीट करते हुए ये प्रोसेस पूरा फिनिश हो जाएगा और RC हमारे घर पे बाई पोस्ट आ जाएगी। दैट्स इट गाइस, बस इतना ही ये प्रोसेस है इसका। एंड आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे कमेंट में बताना। तो थैंक यू गाइस.
तो गाइस ये मेरे पास RC बाई पोस्ट आ चुकी है, ये बारह दिन के अंदर आ गई थी मेरे पास। मैं इसको खोल के दिखाता हूँ एक बार आपको। ये कुछ नए टाइप की RC आई है जो नई पीवीसी कार्ड में बन के आ रही है आजकल ये। तो ये देखिए गाइस, इस तरह की कुछ बन के आई है।